नमस्कार, मैं हूं विस्मय अलंकार और अभी Hazaribagh के एक ऐसे घर में हूं जहां कला परवान चढ़ती है और एक बहुत सत्रह साल का एक कलाकार है। अभी तक बहुत नाम का नहीं कह सकते हैं, गुमनाम सा कलाकार है, लेकिन इसकी कला बहुत ज़बरदस्त है। हमारे साथ टिंकू कुमार है, सत्रह साल की उम्र है, अभी इन्होंने इंटर की परीक्षा पास की है। कैसे आया ये हुनर की पेंटिंग बनाया जाए?
बच्चा से ही शौक था हमें कि ये करने को मतलब पढ़ने लिखने उतना मन नहीं लगता था। बच्चा बच्चा से ही मतलब जब स्कूल में रहते थे तो स्कूल में पढ़ने की वजह से बनाने लगते तो धीरे धीरे अच्छा लगने लगा तो इस बस करने लगे बच्चा से।
कब से बना रहे हो, कितने साल से बना रहे हो?
जब से हमको लगता है कि मेरे पास जब से ज्ञान आया है, होश आया है, तब से हम करते हैं, लेकिन ज़्यादा बोलिएगा तो ज़्यादा दो हज़ार सोलह सत्रह से बहुत ज़्यादा इसमें उत्साह बढ़ गई है और इससे दो हज़ार सत्रह से सोलह सत्रह से कुछ बहुत ज़्यादा बनाने लगे।
मतलब होश होश संभाला तब से। क्या करते हैं पिताजी, माँ जी, माँ क्या करती हैं?
वो लोग किसान हैं, पापा, वो लोग मम्मी पापा सब गाँव में रहते किसान हैं वो लोग।
कौन, किस ज़िले में?
चतरा ज़िले में।
चतरा में है। तो यहाँ पे तुम कहाँ पे रहते हो?
हम यहाँ पे नानी, नाना नानी घर रहते हैं।
अच्छा, कलाकार की पेंटिंग आप सेकंड स्क्रीन पे देख ही रहे होंगे, बहुत ही बेहतरीन है, बहुत अच्छी है। जो कला के पारखी हैं वो जान सकते हैं कि जो पेंटिंग्स हैं वो बहुत उच्च स्तर की हैं। लेकिन मुफलिसी गरीबी का आलम यह है कि इसके पास कैनवास खरीदने तक के पैसे नहीं हैं। ये चारकोल की पेंसिल से जो जुट पाता है उसी से ये पेंटिंग। क्यों नहीं खरीद पाए कैनवास भी?
क्योंकि उतना ही मम्मी पापा उतना कुछ पैसा दे नहीं सके हमको और हम चाहते हैं कि उन लोग से अब पैसा ना मांगे, खुद से हम पेंटिंग से पैसा कुछ आए और हम करें, लेकिन वैसा कुछ मिल नहीं पा रहा है, वैसा कुछ हो नहीं पा रहा है।
तो लोग नहीं आते हैं, कहते नहीं है कि मेरे परिजन जो हैं या उनका या मेरी तस्वीर बना दो, इसके लिए कुछ पैसे देंगे, कहते नहीं हैं?
हाँ, लेकिन उन लोग को समझ में नहीं आता है कि कला का क्या महत्व होता है। और बनवाते समझते नहीं है, कोई कोई बोलते कितना देंगे, बनवा भी लेते हैं, पैसा नहीं देते हैं, कोई कोई ये करते, पर हम किसी को आज तक बोले भी नहीं है कि हमको इतना पैसा दीजिए।
अच्छा, लोग बनवाते हैं लेकिन
और उन लोग को हमको लगता है कि उन लोग में समझ में हो कि कितना मेहनत करते, क्या करते हैं उन लोग दे।
देखिए, एक कलाकार का ये दर्द है, कलाकार अपने कला का मूल्य खुद से नहीं लगाना चाहता, चाहता है कि कोई उसकी कला की इतनी इज्जत करे और ऐसा मूल्य दे कि उसे लगे कि हाँ, जो इसने मेहनत की है, जो, जो दरकार है इस कला को पहचान की, इसे, अ, सम्मान की, वो उस, अ, सम्मानित मूल्य मिले और बहुत अधिक नहीं मांगता है। अच्छा, अगर एक पेंटिंग बनाते हो किसी के परिजन की या उनकी खुद की, तो क्या लगता है कितने पैसे मिलने चाहिए जो लगे कि नहीं, अ, हालांकि कोई ये तो अनमोल है आप, लेकिन फिर भी क्या लगता है कि मेरा काम चल जाए, थोड़ा सा हम आगे कुछ चीज़ें दे सकें और बेहतर कर सकें इसके लिए?
हाँ। तो इसके लिए कम से कम तो नॉर्मल ही कम से कम जो ना भी समझते हैं पेंटिंग के मतलब कला को, उनको उनके लिए तो कम से कम एक हज़ार एक एक पेंटिंग पे एक हज़ार देना ही चाहिए।
अब देख लीजिए आप, बहुत सकुचाते लजाते भी जब कलाकार ने मुंह खोला तो उसने कहा कि एक पेंटिंग के कम से कम एक हज़ार तो होने ही चाहिए। इस महंगाई के दौर में इस लड़के की इतनी अच्छी पेंटिंग की कीमत बहुत अधिक हो सकती है, कदरदान चाहिए। हालांकि हम इसको स्क्रीन पे लाने के पीछे मकसद बस यही है कि इसके कला को थोड़ी इज्जत मिले और इसे, क्योंकि ये बहुत होनहार लड़का है और आगे अभी बहुत लंबी ज़िंदगी पड़ी है और बहुत आगे जाएगा, तो एक तरह से इसकी मदद होती है। क्या कहना चाहोगे तुम?
बस हम क्या कहना चाहेंगे, हम कुछ कहना नहीं चाहते, बस लोगों का इसी तरह प्यार देते रहे तो शायद एक ना एक दिन सफल हो ही जाएंगे। बस आप सबका प्यार और आशीर्वाद मिलते रहे।
सफलता मतलब क्या, कहाँ तक पहुँचोगे, क्या चाहते हो?
इंडिया का नंबर वन आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, चाहे जैसे बने, हम अपना मेहनत से, लोगों या समझे या ना समझे, लेकिन एक दिन हम समझा के रहेंगे कि हम क्या हैं। मेरा कला
सबसे अच्छी सबसे अच्छी पेंटिंग अब तक बनी है या अब बनेगी, अब बन चुकी है?
अभी तो नहीं बनी है, अभी तो बहुत, अभी हम कुछ नहीं हैं। अभी जब बड़े बड़े आर्टिस्ट लोग को देखते हैं तो हम उसके सामने कुछ भी नहीं है, मतलब कुछ का कुछ भी नहीं है।
तो सीखना नहीं चाहते हो कि हम इसको कैसे?
और सीखना चाहते हैं, और सीखना चाहते हैं हम। अग, अगले साल एडमिशन भी करवाना चाहते हैं आर्ट कॉलेज में। और सीखना, दिक्कत बस कुछ पैसा वैसा का प्रॉब्लम होता है और ऐसा कुछ बात नहीं।
तो दिक्कत क्या हो रही है? उम्मीद है कि इसकी जो इच्छा है वो पूरी होगी और जो मुश्किल है कॉलेज में एडमिशन का वो भी ख़त्म होगा, पैसे की तंगी भी मिटेगी। विस्मय अलंकार लगातार डॉट इन के लिए।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।